हेलो फ्रेंड्स, आज का इस वीडियो में हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं बड़ा आप जॉइंट को कैसे मारेंगे horizontal position में, टू जी पोजीशन भी इसको कहा जाता है। तो बड़ा हो या छोटा, जो भी आपको टू जी में जॉइंट आएगा, थोड़ा सा जो नया वेल्डर होता है थोड़ा सा दिक्कत आता है, क्योंकि शुरू शुरू में यार हमको भी दिक्कत आता था, ठीक है। तो इसको मारने का सही तरीका क्या है, इसको कितना लेयर में आपको मारना सही रहेगा, कितना करंट में मारना सही रहेगा, ठीक है। अगर आपको प्रॉपरली तरीका आपको मालूम चल जाएगा कि इसको कैसे मारा जाएगा, ठीक है, तो आपका भी वेल्डिंग अच्छा होने लगेगा। क्योंकि यार छोटा छोटा पॉइंट को अगर आप नोट कर पाएंगे, अगर छोटा छोटा जो जो आपको फॉल्ट आता है उसको अगर आप ठीक कर पाएंगे तो आपका भी बढ़िया से बढ़िया वेल्डिंग होने लगेगा, ठीक है। तो आपको भी वीडियो को काट के या स्किप करके नहीं देखना है फ्रेंड्स, नहीं तो आपको समझ में नहीं आएगा। तो देखिए ये जो रॉड है फ्रेंड्स, ये आपका सेवन जीरो वन एट का रॉड है और अभी ये टू पॉइंट फाइव से इसको हम फाइनल फिलअप फाइनल करने वाले हैं, ठीक है। और ये मादार ओवन से निकालने के बाद यहाँ पर मेरे पास ये छोटा ओवन है, पोर्टेबल ओवन कहा जाता है इसको। और इसको हमेशा कनेक्शन करके रखना है, जब भी रॉड देना है आपको ढक्कन का बंद करके तब रॉड को देना है, हेल्पर को आपको बता देना, ठीक है। और देखिए करंट को मैंने सेट कर लेंगे 106 या 107 में सेट कर देंगे। और 100 से लेकर के 105, 6, 7 के अंदर में पूरा जॉइंट को ख़त्म हो गया यार। मैं 105 से लेकर के 107 में करंट को टोटली मार दिए थे, जो कि आपका पूरा फिलअप भी कर दिए थे और फाइनल भी कर दिए थे। और ये मशीन यहाँ पर टिग में किया हुआ था, तो मैंने इसको आर्क में कर दिया है। और सेवन जीरो वन एट का रॉड के लिए आपको प्लस में जलाना है, थोड़ा सा याद रखना है। और ये जो माइनस है यार, इसको बॉडी अर्थ में कहीं में लगा दीजिए, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर जॉब के पास में मैं लगा दिया हूँ, इसको बॉडी अर्थिंग के लिए डाल दिए हैं। और ये प्लस में आपको जलाना है, ठीक है। तो ये देखिए मेरे पास जो जॉब है ये आपका अठारह इंची का लाइन है। और प्रॉपरली रॉड जब आप लगाएंगे तो प्रॉपरली एकदम स्टिक में लगा देना है, ठीक है। ये नहीं कि आप आधा मसाला में और आधा इसमें लगा दिए तो यार एक चांस पे रॉड जलेगा नहीं। और हमेशा की तरह आपको यही चीज़ आपको कहेंगे, रॉड को थोड़ा आगे से जलाते हुए तब लाना है, ठीक है। इस चीज़ को थोड़ा कभी भी आपको ध्यान देना है। सबसे बड़ी बात जो है यार, ये जब आप थोड़ा सा आगे के जलाते हुए आएंगे तभी आपको पता चलेगा कि रॉड को आप पीछे वाला लेयर कहाँ से छोड़े, नहीं तो आपको पता नहीं चलेगा। इसीलिए मैं बार बार एक ही चीज़ कहना चाहेंगे, रॉड को थोड़ा सा आगे का जला करके तब फिर आप यहाँ से मारिए, इस टाइप के मारिए, ठीक है। फ्रेंड्स रॉड को आगे से अगर आप टान के मारेंगे तो आपको दो फ़ायदा मिलेगा, जो आप स्टार्टिंग छोड़े थे वो आपको प्रॉपरली पता चल जाएगा और जो पोरोसिटी मारता है वो भी जल जाएगा, ठीक है। तो देखिए इसको मारने के लिए दो तरीका है, एक तो आप ऊपर नीचे ऐसे ऐसे सीधा करके मार सकते हैं और फिर आप नहीं तो आप थोड़ा सा थोड़ा सा आप जो चांद होता है ना फ्रेंड्स, आधा वाला चांद, उस टाइप में भी मार सकते, थोड़ा ऊपर ऐसे टाइप के डिग्री में थोड़ा सा हल्का होगा, ठीक है। इस टाइप का देखिए ऐसे ऐसे होगा। थोड़ा सा मैं आगे आपको पेन से एक मार्किंग किए हैं, हम पेन का थोड़ा सा बनाए हैं ताकि स्केच बनाए आपको समझ में आ जाए। मैं यार हमेशा कोशिश करता हूँ यार आपको अच्छा से अच्छा समझाने के लिए, और वीडियो को आप ज़रूर लाइक ज़रूर करिएगा, ठीक है। अगर चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए।
और फ्रेंड्स और एक चीज़ जो आपको ध्यान रखने वाला बात है, ये अगर मान के चलिए थोड़ा सा और अगर ज़्यादा थिकनेस होता तो इसको रूट का मैं आधा से लेकर के चलता, ठीक है, लेकिन इसका थिकनेस कम है तो मैं इस टाइप का अभी लेकर के एक ही बार मैं इसका टच कर दे रहा और ऊपर से और एक बार मार देंगे तो इसमें दो बार में हमारा फिलअप हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए इस टाइप का अभी ऊपर से ऊपर और नीचे करके अभी हम मार रहे हैं, ठीक है। तो आपको भी ऐसे ही मारना है, जस्ट ऊपर में एक बार जाएगा आपका और वहाँ से फिर नीचे आएगा, ऊपर में जाएगा फिर नीचे आएगा, ठीक है। और सबसे बड़ी जो इम्पोर्टेंट बात है, आपका नीचे वाला जो ये है ना, उसको थोड़ा सा आपको एक एम एम छोड़ देना है। ऐसा नहीं कि आप उसको पूरा कवर कर देंगे। अगर नीचे वाला ये अगर आप पूरा एक ही बार ढक देंगे तो फिर जब आप इसका फिलअप के टाइम ग्राइंडिंग मारने के लिए जाएंगे फ्रेंड्स तो थोड़ा दिक्कत हो जाएगा, क्योंकि लाइनिंग आपको मिलेगा नहीं। फिर व्हील जो है ना, डिश जो है वो इधर उधर स्लिप हो जाएगा, फिर आपका लाइनिंग सीधा नहीं बनेगा, फिर और आपका यार टेढ़ा हो जाएगा जब आप फाइनल कैपिंग करेंगे, ठीक है। तो नीचे का देखिए ये जो किनारा है ये आपको छोड़ देना है, मतलब एक एम एम, एक एम एम ज़्यादा नहीं छोड़ना है, ठीक है। एक एम एम अगर आपका नीचे का किनारा और ऊपर का किनारा दिखना है तभी जाकर के आप ग्राइंडिंग कर पाएंगे और उसका ऊपर में फिर आप फाइनल मारेंगे, ठीक है। थोड़ा सा इस चीज़ को ध्यान देना है, ठीक है। और यहाँ देखिए मैं अभी दूसरा दिखा रहा हूँ जो पेन से अभी चल रहा है, तो इस टाइप का जो आधा वाला चांद होता है यार उस टाइप का भी मार सकते हैं। थोड़ा सा ऐसे ऊपर जाएगा और ऐसे नीचे आएगा, ये थोड़ा सीधा नहीं होगा, ये थोड़ा सा टेपर टाइप का होगा, देखिए यहाँ। तो आप इस टाइप में भी मार सकते हैं, चाहे आप ऊपर नीचे सीधा करके भी मार सकते हैं, ठीक है। थोड़ा सा आपको सोच लेना है कि भाई कैसे मारने से सीधा होगा। तो फ्रेंड्स अभी फाइनली नीचे वाला लेयर हमारा कंप्लीट हो गया है। अभी जस्ट इसका ऊपर वाला लेयर अभी चल रहा है। यहाँ थोड़ा सा आप ध्यान दे करके देखेंगे तो अभी ऊपर वाला लेयर यहाँ पर वेल्डिंग चल रहा है। तो ऊपर वाला मारने के लिए भी थोड़ा वैसे ही आपको मारना है, आपको एज के बाहर नहीं चला जाना है। तो देखिए इस टाइप में दो लेयर में साथों साथ ले जा रहा हूँ। यहाँ थोड़ा सा आपको ध्यान दे करके देखेंगे तो एक लेयर मैं पहले ले जा रहा हूँ, उसके बाद दूसरा लेयर ले जा रहा हूँ, ठीक है। तो वो हो गया फिलअप। तो फिलअप कंप्लीट होने के बाद आपको देखिए लाइनिंग सीधा टान लेना है। तो लाइनिंग सीधा होने के बाद मैं यहाँ से फाइनल चालू भी कर दिया हूँ। यहाँ अगर आप देखेंगे तो देखिए मैंने फिलअप हो गया है, बहुत अच्छा से आपको लेवल टाइप का फिलअप हो गया। लेवल से थोड़ा एक एम एम डाउन ही है। अगर हम वो किनारा अगर नहीं दिखेगा तो यार ग्राइंडिंग का जो डिश हम चलाए है, व्हील जो लगाए है वो अच्छा होगा नहीं। तो इसीलिए हम आपको कह रहे थे कि आप थोड़ा सा लाइनिंग के लिए एक एम एम छोड़ दीजिए, ठीक है। तो देखिए अभी ग्राइंडिंग कर लेने के बाद में, और ग्राइंडिंग भी आपको सीधा करना है, ठीक है। अभी उसके बाद में नीचे वाला जो लेयर होगा थोड़ा सा आपको मोटा मारना है, इस चीज़ को हमेशा याद रखना है, क्योंकि मैं हर वीडियो में बताता हूँ जो आप horizontal position में आप वेल्डिंग आप मारेंगे टू जी पोजीशन में, तो नीचे वाला लेयर को थोड़ा सा मोटा मारा जाता है और करंट थोड़ा कम रखा जाता है, ठीक है। आप इसका ऊपर में और हम दो लेयर मारेंगे क्योंकि इसको हम तीन लेयर में फाइनल करेंगे। तो तीन लेयर में फाइनल करेंगे तो नीचे वाला लेयर थोड़ा सा मोटा होगा वो अगला मतलब सेकेंड और थर्ड लेयर में से, ठीक है। क्योंकि अगर आप नीचे वाला लेयर ही पतला मार देंगे, फिर जब ऊपर का दो लेयर मारेंगे तो ये नीचे वाला लेयर डाउन दिखाता है। तो इसीलिए ज़्यादा भी मोटा नहीं है, बस थोड़ा सा ही मोटा होता है। मान के चलिए ये जो हम अभी हम मार रहे थे लगभग चार पाँच एम एम तक इसमें हाइट है, ठीक है।
तो उस हिसाब से आपको रॉड को थोड़ा सा आगे से जलाते हुए लेकर के जाना है, जिस जगह में आपको वेल्डिंग को आप स्टार्टिंग को छोड़े थे। हम बार बार एक ही चीज़ बोलते हैं कि आपको थोड़ा आगे से जला के उस पोजीशन में ले जाना है और वहाँ थोड़ा सा एक दो सेकेंड, एक सेकेंड अगर आप डेढ़ सेकेंड रोकना है, उसके बाद से मारते हुए आगे जाना है। ये नहीं कि आप जहाँ से वेल्डिंग को छोड़े वही में रॉड जला देंगे तो यार आप मेल्टिंग करने के आपको मौका ही नहीं मिलेगा। क्यों? इसीलिए आप उतना जल्दी आप दिख नहीं पाएंगे, क्योंकि आपको तो ग्लास, ब्लैक ग्लास लगा रहा था, आप कैसे पता चलेगा। अगर आप दूर से जला जला करके उस जगह में आते हैं तो आपको थोड़ा सा समझ में आ जाएगा अब कहाँ पे छोड़े है, ये भी आपको दिख जाएगा। इसीलिए मैं बार बार एक ही चीज़ आपको कहता हूँ। और दूसरी बात है फ्रेंड्स, जो भी आप सेवन जीरो वन एट का जब आप रॉड जलाएंगे तो थोड़ा सा हल्का फुल्का पोरोसिटी मार ही देता है, तो वो जब आप दूर से जलाते हुए आएंगे तो वो पोरोसिटी जब दोबारा उसके ऊपर आप जलाएंगे तो फिर आपका वो पोरोसिटी जल जाता है, ठीक है। तो इस चीज़ को थोड़ा सा आपको भी ध्यान देना है, क्योंकि यार वेल्डिंग का जॉब थोड़ा सा है, दिक्कत है, लेकिन थोड़ा थोड़ा चीज़ को आप छोटे छोटे अगर पॉइंट को अगर आप नोट करेंगे, उसको आप सुधारेंगे तो आप, आपका भी अच्छा वेल्डिंग होने लगेगा कि, ठीक है। और आपको भी देखिए इस टाइप का मारना है। अभी देखिए मैं अभी मार रहा हूँ नीचे वाला लेयर, तो नीचे वाला लेयर के लिए आपको जस्ट आपका आधा तक ले जाना है। जब आप फिलअप किए उसका आधा ले जाना है, क्योंकि आपको आधा लेना है। उसके बाद दोबारा जब मारेंगे तो ऊपर का जो किनारा है वहाँ भर जाएगा, फिर तीसरा लेयर एकदम टॉप में मार देना है, तो आपको फिर ये आपका फाइनल कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ अगर आप फिर देखेंगे तो अब नीचे वाला लेयर में मार दिया हूँ कि आपको उतना जगह बचा के रखना है। देखिए ये जो पॉइंट हमने मिलाया है और आपको एक ही जगह में तीनों पॉइंट को नहीं मिला देना। देखिए मैं वहाँ से वेल्डिंग स्टार्ट किए थे और दूसरे जगह से आकर के फिर वहाँ मिलाया हूँ, ठीक है। अभी हम क्या करेंगे, थोड़ा सा आगे नहीं तो थोड़ा सा पीछे से हम सेकंड लेयर चालू करेंगे, क्योंकि आप एक ही जगह से अगर तीनों लेयर, तीनों स्टार्टिंग मेल्टिंग पॉइंट को एक जगह में कर देंगे तो यार दिखने में अच्छा नहीं लगेगा। तो अभी कोशिश करिए थोड़ा सा आगे नहीं तो थोड़ा सा पीछे, ठीक है। अगर अलग-अलग करेंगे तो थोड़ा सा मेल्टिंग आपको समझ में नहीं आएगा, जब भी क्यूसी वाला आएगा या फिर जो भी आदमी थोड़ा सा जॉइंट दिखने में अच्छा लगेगा, क्योंकि जब आप जॉइंट मार के वहाँ से हटेंगे तो फिर ये जॉइंट को आपको क्यूसी आकर के ये चेक करेगा, पास करेगा, ठीक है। आगे के प्रोसेस में जाएगा, एक्सरे होगा, डीपी टेस्ट हो भी हो सकता है, बहुत तरह का आगे का प्रोसेस में चला जाएगा, ठीक है। तो आपको भी कभी भी कोशिश करना है थोड़ा अच्छा से अच्छा वेल्डिंग करने के लिए, क्योंकि यार क्वालिटी बहुत बड़ा मैटर करता है कोई भी वेल्डर के लिए। क्वालिटी जब तक आप सही दे पाएंगे कंपनी आपको रखेगा, नहीं यार क्वालिटी ख़राब हो जाएगा फिर बोलेगा डिसक्वालीफाई कर देगा, नहीं तो यार हटा देगा। यही सब बहुत सारा चीज़ अभी चल रहा है यार जो हकीकत में है, ठीक है। तो देखिए अभी ये मेरा पहले लेयर यहाँ पर नीचे वाला हो गया है, अभी दूसरा लेयर अभी हम यहाँ से मारने जा रहे हैं, ठीक है। तो दूसरे, दूसरा लेयर जो मारेंगे नीचे वाले लेयर का हम आधा तक ले जाएंगे, ये थोड़ा सा ध्यान दीजिए यहाँ पर। तो देखिए ये नीचे वाला जो हम मारे उसका आधा में जाएंगे और थोड़ा सा ऊपर टाइप के जाएंगे, ठीक है। इस टाइप में मारेंगे, नीचे का जो आधा सेंटर तक पकड़ के ले जाना है, नीचे वाला जो वेल्डिंग हुआ इसका आधा और उसके ऊपर में, ठीक है, इसका आधा में ऐसे हम ले ले करके जाएंगे और आपका ये सेकंड लेयर चालू करेंगे। थोड़ा सा आपको मार के दिखाता है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आप ध्यान दे करके थोड़ा सा देखेंगे तो आपको समझ में आएगा, नहीं तो समझ में नहीं आएगा, क्योंकि यार ब्लैक ग्लास लगाने से उतना अच्छा दिखता भी नहीं है और दूर से थोड़ा सा हम लोग रिकॉर्डिंग कर रहे थे तो यहाँ थोड़ा सा देखिए ध्यान दे करके आपको देखना पड़ेगा तभी समझ में आएगा, ठीक है। तो यहाँ अगर आप देखेंगे फ्रेंड्स थोड़ा सा नीचे वाला लेयर में आधा में और थोड़ा सा और ऊपर जा रहा है, ऊपर का जो किनारा यहाँ दिख रहा है किनारा में हमें टच कर दे, यानी कि किनारा अगर आप गैप छोड़ देंगे थोड़ा सा तो उस किनारे में यार सिलैक फंस जाएगा, वो भी एक दिक्कत ही है, ठीक है। तो ऊपर वाला किनारा सबको भर देना है, ठीक है। उसके बाद फिर तीसरा लेयर में एकदम अच्छा हो जाएगा, ये चीज़ का आपको याद रखना है। अगर उस किनारा को आपको भर देना, वहाँ टच करके भर देना। देखिए यहाँ पर अभी सेकंड लेयर भी यहाँ पर वेल्डिंग कंप्लीट हो गया, थोड़ा सा ध्यान दे करके देखिए यहाँ सेकंड लेयर भी यहाँ पर वेल्डिंग अभी हो गया, ठीक है। जस्ट इसका ऊपर और एक लेयर अभी हम मार देंगे तो ये आपका फाइनल कंप्लीट हो जाएगा। देखिए पहले लेयर हम वहाँ पर किए थे मेल्टिंग, और यहाँ देखिए दूसरा वाला मेल्टिंग यहाँ किया है, क्योंकि हम एक जगह में नहीं किए, जो हम पहले बताए तो एक जगह में आपको भी मेल्टिंग नहीं करना है, टू जी पोजीशन में अलग अलग करना है, ठीक है। आप टू जी में मारिए चाहे आप फाइव जी में भी मारते हैं, तो जब आपको मान के चलिए दो लेयर तीन लेयर या फिर चार लेयर पाँच लेयर वेल्डिंग मारना है, थोड़ा सा मेल्टिंग पॉइंट को आगे पीछे कर करके ऐसे लेना है, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स अभी दो लेयर यहाँ पर वेल्डिंग ऑलरेडी कंप्लीट हो गया है। अभी चलिए आपको तीसरा लेयर कैसे मारा जाएगा बताते हैं, ठीक है। तो दो लेयर मारने के बाद आप चाहे तो ब्रश कर सकते हैं, थोड़ा सा ब्लेड मार करके सिलैक को झड़ा लीजिएगा, या फिर आपको बस ग्राइंडिंग मशीन अगर अवेलेबल है तो ग्राइंडिंग जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। अभी सबसे बड़ा जो इंपॉर्टेंट बात है फ्रेंड्स, ऊपर वाला लेयर में थोड़ा सा करंट आपको कम में मारना है थोड़ा सा, ठीक है। इस चीज़ को थोड़ा सा याद कभी भी रखिएगा, थोड़ा सा कम, बहुत ज़्यादा कम नहीं है। मान के चलिए आप करंट 110 में मार रहा था, या फिर जैसे कि मैं इस जॉइंट को फ्रेंड्स 107 करंट में मार रहा था फाइनल टोटल यार, इसमें फिलअप से लेकर के फाइनल तक मैंने 105 से लेकर के 108 का अंदर में करंट का था टू जी पोजीशन में, जो कि 2.5 का इलेक्ट्रोड है 7018 का, ठीक है। तो अभी अगर इस पोजीशन में मार रहे तो एक सौ, एक सौ का अंदर में रखिए, 100 से लेकर के 105 के अंदर में करंट आप रख सकते हैं, तो आपका वेल्डिंग बढ़िया होने लगेगा। और हर वेल्डिंग का पैकेट में यार लिखा रहता है कितना करंट में रॉड जलेगा, थोड़ा सा आप भी ध्यान दे करके देखिएगा तो आपको पता चल जाएगा। मैंने ऑलरेडी इस पहले वीडियो में बता दिया था कहाँ पर लिखा रहता है, ठीक है। तो देखिए अभी ये ऊपर वाला लेयर चल रहा है, तो ऊपर वाला लेयर में जस्ट आपको हल्का ही मूविंग करना है, फिर ठीक है, थोड़ा सा ऊपर टच करना फिर आना, ऊपर टच करना आना है, ऐसे इस टाइप के मारते हुए अगर आप जाएंगे तो आपको ऊपर वाला लेयर हो जाए। ऊपर वाला लेयर जब आप मारेंगे तो एक ही चीज़ आपको ध्यान रखना है कि ऊपर का पाइप का जो है अंडर कट नहीं होना चाहिए, क्योंकि ऊपर वाला लेयर लास्ट होता है, उसमें अंडर कट को ध्यान देना है, ठीक है। करंट इसीलिए हम पहले ही बता दिए गए थोड़ा सा करंट आप कम लीजिए, नहीं तो यार अंडर कट होने का चांस रहता है, ठीक है। तो आपको अंडर कट पाइप में नहीं आने देना है, क्योंकि सबसे ज़्यादा टू जी पोजीशन में अंडर कट ही आ जाता है ज़्यादातर आदमी जो नया सीखते हैं यार, अंडर कट को थोड़ा सा आपको रोकना है, क्योंकि अंडर कट आएगा तो फिर आपको बोलेगा जाओ भाई वो और एक लेयर मारो, नहीं तो यार आपका जॉइंट पास ही नहीं करेगा, ये, ये भी एक दिक्कत है, ठीक है। तो फाइनली फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए ये अभी तीसरा लेयर भी मेरा कंप्लीट हो गया है। तो देखिए करंट अगर प्रॉपरली सही रहेगा तो सब कुछ अगर सही रहेगा तो आपको वेल्डिंग भी सही होगा और आपको सिलैक भी अपने से छूट जाएगा। लेकिन आपका करंट सही नहीं होगा, रॉड का डिग्री सही नहीं रख पाएंगे, या फिर इस टाइप का कुछ भी दिक्कत होगा तो यार वेल्डिंग अच्छा नहीं होगा, इस चीज़ को ध्यान देना। देखिए देखिए मैं जितना रॉड जलाया हूँ ऑटोमेटिकली यहाँ पर सिलेक्ट छूट जा रहा है, मतलब हमारा करंट करंट भी सही था और रॉड का डिग्री भी सही है और इसका मूवमेंट भी हमने सही किया है। बोल करके इतना अच्छा वेल्डिंग होगा, ठीक है। बहुत अच्छा भी नहीं है, देखिए ये मुझसे भी बहुत अच्छा वेल्डर है जो कि हमसे भी अच्छा फिनिशिंग देता है, बहुत अच्छा वेल्डर है, बहुत बहुत आदमी बोलता है यार तुम क्या वेल्डिंग मारता है। चलो भाई मैं जैसा हूँ जितना भी हूँ मैं आपको बताता हूँ कि थोड़ा बहुत आप भी सीख जाए, ठीक है। क्योंकि जो वेल्डर पहले से अच्छा वेल्डर हो तो ये वीडियो को देखेगा नहीं, लाइक भी नहीं करेगा, सब्सक्राइब भी नहीं करेगा। तो जो नया वेल्डर है उसके लिए मैं बताता हूँ यार थोड़ा सा, ठीक है। तो फाइनली देखिए इस टाइप का हो गया है। इसके बाद में थोड़ा सा हमने इसको ब्लेड, ये ब्लेड मार करके इसमें पावर ब्रश मार दिए तो थोड़ा सा इस टाइप का ये दिखेगा। तो कभी भी आप भी कोशिश करिए, आपके पास अगर पावर ब्रश है तो थोड़ा मार दीजिए ग्राइंडिंग मशीन में लगा करके। तो मैंने भी इस टाइप का मार दिया तो थोड़ा सा ऐसे दिख रहा है, ये थ्री लेयर में कंप्लीट हो गया। अगर इसका थिकनेस पे हम थोड़ा सा ज़्यादा होता, मान के चलिए इसका थिकनेस आपका सोलह एम एम होता या फिर अठारह एम एम होता, तो फिर मैं वह चार लेयर में मार देता और नहीं तो पाँच लेयर मारता। तो थोड़ा सा आपको भी सोचना है कि कितना लेयर में ये वेल्डिंग होगा, ठीक है। और ये अगर फ्रेंड्स आप तीन पंद्रह से भी मार सकते हैं, मेरे पास तीन पंद्रह रॉड अवेलेबल नहीं था तो मैंने टू पॉइंट फाइव से इसको मारा है, लेकिन बड़ा जॉइंट के लिए तीन पंद्रह से ही रहेगा, ठीक है। और फ्रेंड्स आप कौन सा वेल्डर बनना पसंद करेंगे ये भी ज़रूर बताइए, और आप इस वीडियो को कहाँ से देख रहे हैं ये भी ज़रूर बताइए, और वीडियो कैसे लगा comment करके ये भी बताइए। और अगर आप चैनल में नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और लाइक ज़रूर करिए, क्योंकि वीडियो बनाने के लिए काफ़ी मेहनत लगता है। तो तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।